Hello everyone, this is Kanish Jain. Alpha Plus Classes में आपका हार्दिक स्वागत है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो देख सकें। आइए स्टार्ट करते हैं Exercise 8.1 क्वेश्चन नंबर 8। इसमें कहा है कि ए बी सी डी एक आयत है जिसमें विकर्ण ए सी कोण ए और सी को समद्विभाजित करता है। दर्शाइए कि ए बी सी डी एक वर्ग है, ये आपको शो करना है, ये आपको सिद्ध करना है। और साथ ही विकर्ण बी डी दोनों कोण बी और डी को समद्विभाजित करता है, ये आपको सिद्ध करना है। तो देखते हैं, सबसे पहले लिख लेते हैं, दिया है, दिया है ए बी सी डी एक आयत है, ए बी सी डी एक आयत है, साथ ही विकर्ण ए सी, विकर्ण ए सी कोण ए और कोण सी को समद्विभाजित करता है, समद्विभाजित करता है। समद्विभाजित का अर्थ आप जानते ही हैं, समान दो भागों में बांटना, कोण को तो कोण को दो समान भागों में बांट देना, वह समद्विभाजित कहलाता है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, दिया है तो लिख लिया, अब सिद्ध करना है, देखते हैं सिद्ध करना है, आपको सिद्ध करना है क्या, ए बी सी डी एक वर्ग है। तो पहले लिख दीजिए यहां पर कि ए बी सी डी एक वर्ग है, ये आपको सिद्ध करना है। अब देखिए प्रमाण, प्रूफ कैसे सिद्ध कर, अ, करेंगे, और साथ ही दूसरा पॉइंट भी है, ए बी सी डी वर्ग है और साथ ही विकर्ण बी डी कोण बी व कोण डी को समद्विभाजित करता है, समद्विभाजित करता है, ये आपको यहां पे सिद्ध करना है। क्लियर है इतनी बात? चलिए अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले जो है ए बी सी डी, क्योंकि आप क्या जानते हैं ए बी सी डी जो ये है वो क्या है, एक आयत है। ए बी सी डी एक आयत है, ये क्या है आपको दिया हुआ है, आयत है, ये दिया हुआ है आपको, दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, क्योंकि आपको प्रूफ क्या करना है, ए बी सी डी एक वर्ग, सबसे पहला पॉइंट जो है कि ए बी सी डी एक वर्ग आपको सिद्ध करना है। तो ए बी सी डी एक आयत को, एक आयत को अगर आपको वर्ग सिद्ध करना है तो आपको इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको इसके लिए, क्योंकि आयत और वर्ग में यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपको सारी भुजाओं को क्या करना पड़ेगा, बराबर करना पड़ेगा, ठीक है। और साथ साथ प्रत्येक कोण तो 90 डिग्री होगा ही होगा जो है। तो यहाँ पर हमने क्यों क्या करना है, हमने करना है यहाँ पर कि सारी भुजाओं को बराबर करना है। तो सबसे पहले ए बी सी डी अगर एक आयत अगर ये है तो ए बी बराबर किसके होगा, सी डी के, क्योंकि आयत के आमने सामने की भुजाएं तो बराबर होती है। तो ए बी बराबर क्या होगा आपका, सी डी हो जाएगा। लेकिन आपको यहाँ पे कारण अवश्य देना है कि आयत की आम, आयत की आमने सामने की भुजा भुजा बराबर होती है होती है। समीकरण इसको एक कह दीजिए, ए बी बराबर सी डी हो गया आपका। साथ ही ये जो बी सी बराबर है वो किसके है, ए डी के है। बी सी बराबर ए डी, ये भी यही आयत के आमने सामने की भुजा बराबर होती है। समीकरण दो हो गया, समीकरण एक ये हो गया, समीकरण दो ये हो गया। अब हम क्या करते हैं, ये दो है इसको रहने दीजिए। अब उसके बाद हम क्या करते हैं, हम इन दो त्रिभुजों को ले लेते हैं, हम दो त्रिभुजों को ले लेते हैं, कोई से भी दो त्रिभुजों को ले लेते हैं। जैसे हमने क्या करा यहाँ पर, ये दो त्रिभुज हमने जो है ले लिए। ये देखिए, अगर आपके पास जो है कोण ए, ये कोण ए और कोण मतलब ए और सी, अगर हमारे पास ये विकर्ण हो, सपोज करिए ये विकर्ण है ए सी, यहां से देख लीजिए आपको आराम से समझ में आ जाएगा। यहां से अगर ये ए सी विकर्ण खींच देंगे तो दो त्रिभुज बन गए। अब अगर हम इन दो को लेते हैं तो अब इनके बारे में हम जानते क्या हैं, क्योंकि हमने इनको क्यों लिया, एसी विकर्ण को क्यों लिया, क्योंकि हम जानते हैं कि ए, दिया हुआ था कि जिसमें विकर्ण एसी दोनों कोण ए और सी को समद्विभाजित करता है। इसका मतलब हमें क्या पता कि ये कोण इस कोण के बराबर है, ये दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, क्योंकि एसी क्या है, कोण ए और कोण सी को समद्विभाजित कर रहा है। क्लियर है। साथ साथ ये जो एसी भुजा एसी भुजा उभयनिष्ठ हो जाएगी अगर हम इन दोनों त्रिभुजों की बात करते हैं। और साथ ही हम कह सकते हैं कि ये भुजा जो है, अगर हम बात करें ये भुजा जो है किसके बराबर होगी, इस भुजा के। इन दो त्रिभुजों की अगर हम बात करते हैं तो ए बी भुजा सी डी के बराबर होगी, ए सी बराबर ए सी उभयनिष्ठ होगी, ये कोण इस कोण के बराबर होगा, अर्थात दो भुजा, दो दो भुजा हो गई और एक कोण हो गया। तो ऐसे सर्वांगसमता नियम से हम कह सकते हैं ये दोनों त्रिभुज क्या हो गए, सर्वांगसम सिद्ध हो गए। क्योंकि सर्वांगसम सिद्ध करने से आपको ये लाभ होगा कि हम क्या कह देंगे, फिर ये भुजा जो होगी आपकी इस भुजा के बराबर होगी। क्लियर है इतनी बात कि ये दोनों त्रिभुज जब सर्वांगसम सिद्ध हो गए तो अब हम कह सकते हैं कि यहां पर एक गलती मिस्टेक ये हो जाएगी कि यहां पर हमें क्या करना पड़ेगा, हम यहां पर इस कोण को बराबर करते हैं, क्योंकि यहां से हमारी जो ये भुजा जो होगी हम इसके बराबर कहेंगे तो संगत, क्योंकि यहां पर क्या होगा ये भी कर सकते हैं आप जो है एस एस भी लगा सकते हैं। साथ ही हम क्या करेंगे, ये कोण जो है, ये कोण क्या है 90 डिग्री है, ये भी कोण 90 डिग्री। आपको पता है आयत का प्रत्येक कोण क्या होता है, 90 डिग्री होता है। तो ये कोण 90 डिग्री, ये कोण 90 डिग्री, ये कोण इसके बराबर और साथ साथ एसी भुजा एसी उभयनिष्ठ। ये होने से जब हम सर्वांगसम सिद्ध कर देंगे तो हम अब इस भुजा को इस भुजा के बराबर संगत भुजा में कह सकते हैं। उससे लाभ ये होगा कि जब ये भुजा इस भुजा के बराबर है तो ये आपस में सारी की सारी भुजा क्या आ जाएगी, बराबर आ जाएंगी। तो अब हम क्या करेंगे, यहां पर हम ले लेंगे त्रिभुज ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी व त्रिभुज वह त्रिभुज ए डी सी में, देखिए एबीसी और एडीसी में क्या आया था कि ये, अ, कोण की अगर हम बात करें, कोण बी ए सी, कोण बी ए सी बराबर कोण डी ए सी। कैसे? विकर्ण ए सी कोण ए को समद्विभाजित, ए सी को समद्विभाजित करता है, तो यहां से दिया हुआ है, दिया है। फिर उसके बाद क्या हुआ, कोण हो गया, अब भुजा ए सी बराबर ए सी उभयनिष्ठ, ए सी बराबर ए सी उभयनिष्ठ। उसके बाद क्या करेंगे हम, ये हो गया ए एस और फिर एक एंगल, एंगल कौन सा, ये कोण बी बराबर कोण डी कह देते हैं हम, कोण बी बराबर कोण डी और पर, आयत का प्रत्येक, ये ना, आयत, और यहां पे आप कह सकते हैं का प्रत्येक कोण 90 डिग्री, प्रत्येक कोण 90 डिग्री। आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी कि यहां पर जो है ये हो गया। अब यहां पे से क्या होगा, त्रिभुज एबीसी और त्रिभुज एडीसी क्या कह देंगे हम, सर्वांगसम कह सकते हैं। इसीलिए त्रिभुज एबीसी सर्वांगसम है त्रिभुज एडीसी के, और ए एस ए एस ए सर्वांग समता नियम, कोण भुजा कोण, तो यहां पे कह सकते हैं ए एस ए सर्वांग समता नियम से, सर्वांग समता नियम से। आप वो वाला भी कर सकते थे जो हमने पहले बनाया था एस एस, वो भी कर सकते हैं, लेकिन यहां पर हमने क्या करा, अब इससे क्या होगा, ये जब दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए, इसीलिए अब हम ए बी को क्या कह देंगे, बराबर कह देंगे ए डी के, इसीलिए ए बी बराबर हो गई आपकी ए डी के। क्लियर है, ए बी बराबर हो गई ए डी के सीपीसीटी से, सीपीसीटी से। इसको समीकरण एक कहा था, इसको दो कहा और इसको आप कह दीजिए तीन। अब यहां से होगा क्या कि देखिए ए बी ए डी के बराबर है, लेकिन ये ए डी बी सी के बराबर है और ए बी सी डी के बराबर है, ठीक है ना। इन, एक दो तीन से आप कह सकते हैं समीकरण एक दो तीन से, समीकरण एक दो तीन से आप कह सकते हैं ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर ए डी। तो अब आपकी क्या आ गई, आपकी सारी की सारी भुजा जो आ गई बराबर आ गई, ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर ए डी, ठीक है। तथा ए बी सी डी एक आयत है, ए बी सी डी एक आयत भी है, भी है, तो इसलिए आप कह सकते हैं कि ए बी सी डी क्या होगा, एक वर्ग है। ए बी सी डी एक वर्ग है। इति सिद्धम, हैंस प्रूफ। पहला पार्ट यही करना था, एबीसीडी एक वर्ग, क्योंकि वर्ग क्या होगा, वर्ग की चारों भुजा भी बराबर होती है, आयत में भुजा बराबर नहीं होती, चारों की चारों आमने सामने की भुजा बराबर होती है, लेकिन वर्ग के केस में क्या होगा, चारों की चारों भुजा क्या होगी आपकी बराबर होगी। जैसे ही चारों भुजा बराबर आएगी हमने कह दिया एबीसीडी एक वर्ग है और प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री तो होता ही है। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया। अब उसके बाद क्या करना, विकर्ण बीडी दोनों कोण बी और डी को समद्विभाजित करता है। अब ये भी सिद्ध करना है। अभी हमने एसी विकर्ण लिया था, लेकिन अब कौन सा विकर्ण लेंगे, अब हम ले लेते हैं यहां पर बीडी विकर्ण।
ये भी बिल्कुल सेम इसी तरीके से हम कर सकते हैं। जब हम बीडी विकर्ण ले लेंगे तो आपको करना क्या होगा बीडी विकर्ण में, अब की बार ये कोण इस कोण को 90 डिग्री कह देते हैं और ये भुजा ये भुजा उभयनिष्ठ हो गई, और साथ ही आप तो कोई सी भी भुजा बराबर कर दीजिए, ये भुजा इस भुजा के बराबर कह दीजिए, क्योंकि चारों भुजाएं बराबर है। A B C D, A B C D अगर एक वर्ग है, वर्ग ही है अब। तो अब हम यहाँ पे से आगे का पार्ट करते हैं। त्रिभुज A B C, A B D, sorry, त्रिभुज ए बी डी व त्रिभुज सी बी डी में, अब यहां पर देखिए क्या करते हैं, यहां से हमने करा कि भुजा ए बी बराबर किसके कर दी हमने, बी सी के, ए बी बराबर बी सी, कैसे, ब्रैकेट में कर दो वर्ग की भुजा, क्योंकि वर्ग की भुजा क्या होती है, बराबर होती है सा, सारी की सारी, तो वर्ग की भुजा। उसके बाद क्या करना, भुजा हो गया, अब कोण ले लेते हैं, तो कोण ए बराबर कोण सी, कोण ए बराबर कोण सी, प्रत्येक 90 डिग्री। फिर उसके बाद कोण भुजा होगी, कोण होगी, अब फिर भुजा, अब भुजा कौन सी लोगे आप, आप भुजा लेंगे बीडी बराबर बीडी उभयनिष्ठ, बीडी बराबर बीडी उभयनिष्ठ। अब जब आपको पता लग गया कि ये दोनों अब यहाँ पे क्या होगा, कोण भुजा कोण, सर्वांगसमता नियम लग गया, इसका मतलब त्रिभुज ए बी डी, त्रिभुज ए बी डी सर्वांगसम है त्रिभुज सी बी डी के, और कैसे, कोण भुजा कोण ए एस ए सर्वांग समता नियम से, सर्वांग समता नियम से। तो आपको इतना पता लग गया कि ए एस ए सर्वांग समता नियम से दोनों के दोनों त्रिभुज सर्वांगसम सिद्ध हो गए। अब जब दोनों त्रिभुज सर्वांगसम सिद्ध हो जाते हैं तो उनके जो कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स होते हैं, संगत भाग होते हैं, वो क्या होंगे, बराबर होंगे। तो अब इन दोनों त्रिभुजों में अब संगत भाग कौन से बराबर करें, सीधी सी बात है, हम क्या कहेंगे, ये कोण, क्योंकि आ, हम क्या करेंगे, ये जो कोण होगा वो इस कोण के बराबर और ये वाला कोण इस कोण के बराबर कह सकते हैं, क्योंकि संगत भाग बराबर कर रहे हैं। तो यहां पर हम कह सकते हैं इसीलिए कोण ए बी डी, कोण ए बी डी बराबर होगा कोण सी बी डी के, सी बी डी, और ब्रैकेट में सीपीसीटी से, क्योंकि हम कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट को इक्वल कर रहे हैं, तो सीपीसीटी से, आप सीपीसीटी जानते हैं, corresponding part of the congruent triangle, सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग, ठीक है, बराबर होते हैं। अब उसके बाद क्या करें, ये भाग तो इस भाग के बराबर कर दिया, इसी तरह से ए डी बी, इसीलिए इसी तरह से होगा ये कोण ए डी बी बराबर होगा कोण सी डी बी के, कोण सी डी बी, और ब्रैकेट में सीपीसीटी से। और इसको भी समीकरण मान लीजिए, अभी तक हमने तीन तक यहां पर मान, मान ली थी, इसको चार मान लीजिए और इसको पांच मान लीजिए, और समीकरण चार वे पांच से, चार वे पांच से, अगर इन दोनों की बात करें, इन दोनों से क्या पता लग रहा है, चार और पांच से यह पता लग रहा है कि जो बीडी है, विकर्ण बीडी, विकर्ण बीडी कोण बी व कोण डी को समद्विभाजित करता है, समद्विभाजित करता है। यहां से यही पता लग रहा है कि विकर्ण बीडी जो है वो कोण बी और कोण डी को समद्विभाजित करता है। समद्विभाजित मतलब ये भाग, ये कोण इस कोण के बराबर, ये कोण इस कोण के बराबर, दिखाया ना, ये कोण समीकरण चार और समीकरण पांच से। तो आपको पता लगा विकर्ण बीडी कोण बी व कोण डी को समद्विभाजित करता है। इसमें कोई भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन पूछ सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.